दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा पक्षी है जिसकी रडार पर अगर आप आ गए तो आपको अपने 11 नंबर की बस से भागना पड़ सकता है? और क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा विचित्र पक्षी मौजूद है जो अपने बराबर वाले शिकार को हवा में उड़ा ले जा सकता है? और क्या आपको पता है दुनिया में एक ऐसा अजीब पक्षी भी पाया जाता है जिसके पंखों में ही जहर होता है? अगर नहीं तो आज इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के कुछ ऐसे खतरनाक और विचित्र पक्षियों के बारे में बताऊँगा जो पक्षियों के बारे में आपकी धारणा को बदल के रख देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बात करते हैं तो अब बात करते हैं दुनिया के सातवें सबसे आक्रामक और खतरनाक पक्षी की, जो है cassowary. ये पक्षी शतुरमुर्ग और ईमू के बाद तीसरा सबसे बड़ा पक्षी है, जो ज्यादातर ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनिया में पाया जाता है। कहते हैं अगर ये पक्षी किसी के पीछे पड़ जाए तो इससे जान बचा पाना मुश्किल है, और ये एक लौता ऐसा पक्षी है जिसकी वजह से कई इंसानों ने अपनी जान गंवाई है। इसी वजह से गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी इस पक्षी को दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी डिक्लेयर किया जा चुका है। ये पक्षी 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से किसी भी इंसान के पीछे दौड़ सकता है, और इस पक्षी का वजन औसतन 80 किलो होता है, जिसकी वजह से ये पक्षी हवा में नहीं उड़ सकता। खाने में ये पक्षी घास फूस, रेंगने वाले कीड़े, मेंढक, चूहा और मछली आदि को अपना भोजन बनाता है। अगर आप इस पक्षी को कहीं दूर से भी देख लें तो तुरंत अपने 11 नंबर की बस से भाग लें। तो अब बात करते हैं दुनिया के छठे सबसे विचित्र पक्षी की, जो है Pitohui. दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि ये नन्हा सा पक्षी दुनिया का पहला जहरीला पक्षी है जिसके पंखों के साथ पूरी बाहरी स्किन पर जहर होता है। Pitohui एक चिड़िया की श्रेणी में आने वाला पक्षी है जो जन्म से जहरीला नहीं होता। ये चिड़िया आहार में टॉक्सिक डिफेंसिव रसायन खाती है, जिसके कारण ये जहरीली बन जाती है। आमतौर पर ये चिड़िया न्यू गिनिया के जंगलों में पाई जाती है, जो छोटे मोटे कीड़े और बीटल्स को खाती है, और खतरा महसूस होने पर यह चिड़िया अपना रंग भी बदल लेती है। तो अब बात करते हैं दुनिया के पांचवें सबसे खतरनाक पक्षी की, जो है सीगल। अगर आप भी इस पक्षी की खूबसूरती के ऊपर जा रहे हैं तो एक मिनट रुक जाइए, क्योंकि इस पक्षी को गोरिया चिड़िया, कबूतर, सांप और खरगोश खाना पसंद है। और कहते हैं ये पक्षी डायनासोर के टाइम से धरती पर है। ये बर्ड ज्यादातर यूरोप के देशों में पाया जाता है, जो अपनी चालाकी और चतुरता से शिकार करने की वजह से खतरनाक पक्षियों की श्रेणी में शामिल होता है। तो अब बात करते हैं इस दुनिया के चौथे सबसे विचित्र पक्षी की, जो है कॉर्मोरेंट्स। ये पक्षी दुनिया के सबसे हंग्री पक्षियों में से एक है, जिसको कुछ मिनटों बाद ही दोबारा भूख लग जाती है। इस पक्षी को पूरी दुनिया में ज्यादातर समुद्र के ऊपर उड़ता देखा जाता है, क्योंकि ये पक्षी समुद्र में शार्क मछलियों को अपना शिकार बनाता है। और जितना इस पक्षी का वजन है, ये पक्षी उतने ही वजन की शार्क मछली को या किसी भी शिकार को अपने पंजों में उठा लेता है। और इस पक्षी की नजर इतनी पैनी होती है कि ये हवा में काफी ऊपर से मछलियों को देख लेता है और इसकी रडार पर आई मछली इससे नहीं बच पाती है। तो अब बात करते हैं दुनिया के तीसरे सबसे खतरनाक पक्षी की, जो है ब्लैक कोकेटो।
ये एक ऐसा पक्षी है जो अब बहुत कम देखने को मिलता है। वैसे इस बर्ड को ऑस्ट्रेलिया, पेनिसुला, न्यू गिनिया के समुद्री हिस्सों के आसपास पाया जाता है। ये काफी गुस्सैल पक्षी है जो ज्यादातर शांत रहता है, लेकिन जब कोई इंसान इस पक्षी को परेशान करता है तो ये इंसानों पर हमला कर देता है और गुस्से में इस पक्षी का मुंह लाल हो जाता है। इस पक्षी के दांत इतने मजबूत होते हैं कि इस पक्षी ने कई बार अपने लोहे के पिंजरे को अपने दांतों से ही काट दिया। और कई शौकिया लोग हैं जो इस पक्षी को छह लाख रुपए खर्च कर कर पालते हैं, क्योंकि इस पक्षी की कीमत छह लाख से भी ऊपर है, जो इस पक्षी के साइज पर डिपेंड करती है। तो अब बात करते हैं दूसरे खतरनाक पक्षी की, जो है रेनबो ट्यूकन। दोस्तों ये पक्षी देखने में इतना ज्यादा खूबसूरत है कि इस पक्षी की सिर्फ चोंच में ही आपको पांच से छह रंग देखने को मिल जाएंगे। इस पक्षी के गले के निचले हिस्से में पीले पंख होते हैं, बाकी ज्यादातर इस पक्षी का शरीर काला होता है। ये पक्षी कोलंबिया, मैक्सिको और वेनेजुएला के जंगलों में पाया जाता है। इस पक्षी की आवाज मेंढक की तरह होती है और खास बात भी यही है कि यह पक्षी मेंढक को ही खाना पसंद करता है। इसके अलावा ये पक्षी रेंगने वाले कीड़ों और फलों को खाता है और इसकी खूबसूरती को देख कुछ शौकीन लोगों ने इस पक्षी को पालने की कोशिश करी, लेकिन कई बार इस पक्षी ने अपनी जरूरत से ज्यादा लंबी चोंच से इंसानों पर हमला किया, जिस वजह से लोग अब इस पक्षी को पालने से डरते हैं। सबसे पहले पक्षी की, जो है पेलिकन। दोस्तों ये पक्षी फ्रांस में पाया जाता है, लेकिन ये पक्षी अपने शिकार करने के तरीके के लिए ज्यादा फेमस है। कुदरत ने इस पक्षी को एक लंबी सी चोंच दी है जिसके नीचे एक थैलीनुमा हिस्सा होता है। ये थैली काफी बड़ी होती है और इस पक्षी को जब भूख लगती है तो ये अपनी चोंच को पानी में तब तक डाले रखता है जब तक इसकी चोंच में कोई मछली नहीं फंस जाती। जैसे ही इसकी चोंच में कोई मछली फंसती है ये अपनी चोंच को बंद कर लेता है और मछली इस पक्षी की थैलीनुमा चोंच में फिट हो जाती है और जैसे ही मछली का दम घुटता है ये फौरन मछली को निगल लेता है। इसके अलावा ये पक्षी झुंड बनाकर दूसरे पक्षियों के झुंड पर हमला करते हैं और वहाँ ये पक्षी कमजोर और बेबी बर्ड्स को अपना शिकार बनाते हैं। नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा इन सात पक्षियों में से कौन से दो पक्षी आपको सबसे ज्यादा खतरनाक लगे। और अगर आप इस तरह के और ज्यादा वीडियोस के नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल की फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा।